10.4.3 विस्थापन अभिक्रिया। क्रियाकलाप छह। लोहे की तीन कीलें या ऑलपिन लीजिए, उन्हें रेतमाल पेपर से रगड़कर साफ कीजिए। क और ख चिन्हित की हुई दो परखनलियाँ लीजिए। प्रत्येक परखनली में पाँच से 10 मिलीलीटर कॉपर सल्फेट का विलयन लीजिए। दो कीलों को धागे से बांधकर सावधानीपूर्वक परखनली ख के कॉपर सल्फेट के विलयन में लगभग 30 मिनट तक डुबा कर रखिए। तुलना करने के लिए एक कील को अलग रखिए। चित्र अ और ब। 30 मिनट पश्चात दोनों कीलों को कॉपर सल्फेट के विलयन से बाहर निकाल लीजिए। परख नली क और ख में रखे कॉपर सल्फेट विलयन के नीले रंग की तुलना कीजिए। कॉपर सल्फेट के विलयन में डूबी कील के रंग की तुलना बाहर रखी कील से कीजिए। सोचिए, लोहे की कील का रंग भूरा तथा कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग फीका क्यों हो गया? इस क्रियाकलाप में निम्नलिखित अभिक्रिया हुई। F E plus C U S O four is equal to F E S O four plus C U. समीकरण 20। इस अभिक्रिया में लोहे आयरन ने कॉपर को उसके यौगिक कॉपर सल्फेट के विलयन से विस्थापित कर उसका स्थान स्वयं ले लिया। इस अभिक्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं।